हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है conic section. Conic section plus one class का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो बहुत फिजिक्स में भी यूज़ होता है और मैथ में भी यूज़ होता है। एक्चुअल में conic section में हमारे पास चार वर्कशीटें हैं। जो पहली वर्कशीट है वो है सर्कल के बारे में, second one is of parabola and third worksheet is of ellipse और फोर्थ इज ऑफ हाइपरबोला। ठीक है जी, ये चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये प्लस वन क्लास में तो यूज़ होगा ही होगा, प्लस टू क्लास में भी बहुत यूज़ होगा, फिजिक्स में भी और मैथ में भी। ठीक है जी, तो आज बात करेंगे हम सर्कल के बारे में। ठीक है जी, सर्कल क्या होता है? सर्कल हमने छोटी क्लास में पढ़ा हुआ कि सर्कल क्या होता है। एक टू डी सर्कल एक टू डी फिगर है, वी ऑल नो दैट, और एक राउंड शेप होता है। ठीक है जी, सर्कल क्या होता है? ये लोकस होता है पॉइंट्स का। लोकस मतलब पॉइंट्स का समूह। जैसे हम देख पा रहे हैं ये सारे क्या डॉटेड लाइंस क्या है, पॉइंट्स हैं। ये लोकस है पॉइंट्स का, और इन सभी पॉइंट्स का जो सेंटर होगा ना सर्कल से, उन सभी पॉइंट का इस सेंटर से डिस्टेंस क्या होगा, सेम होगा, चाहे इस पॉइंट का, चाहे इस पॉइंट का, चाहे इस पॉइंट का। तो हम इसको बोलते हैं सर्कल। जनरली हम सर्कल में जो सेंटर करते हैं वो करते हैं डिनोट बाय एच और बाय के। और सर्कल एक टू डी फिगर है, तो जो एक कोऑर्डिनेट होगा यहाँ पे कर देंगे हम एक्स कॉमा वाई। ठीक है जी, और इसको मान लेते हैं हम R, that is radius. We know that how to find the distance between two point. हमने डिस्टेंस फॉर्मूला पढ़ा हुआ है जो छोटी क्लासेस में काफ़ी यूज़ होता था हमारा, अभी भी यूज़ होगा वो। तो जो डिस्टेंस फॉर्मूला है वो है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का, और यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ पे आर स्क्वेयर कर देंगे। ठीक है जी, that is a distance formula. तो फिर जो ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट होगा एक्स वन, ये होगा वाई वन, ये होगा एक्स टू, ये वाला वाई टू। ठीक है जी, जो सर्कल की सेंट्रल फॉर्म बनेगी वो बनेगी कि एक्स टू की जगह क्या है यहाँ पे एक्स है, और एक्स वन की जगह है एच।
और ये y माइनस, ठीक है जी। और इस फॉर्म को हम बोलते हैं सेंट्रल फॉर्म, ठीक है जी। आगे एक होता है जब सेंटर क्या होता है हमारे पास, h और k की वैल्यू होती है जीरो कॉमा जीरो, मतलब h भी जीरो और k भी जीरो। दैट मीन कि जो सेंटर होगा वो कहाँ पे होगा, ओरिजिन पे होगा। तो हम इसी सेंट्रल फॉर्म में h की जगह पुट कर देंगे हम जीरो और y की जगह पुट कर देंगे हम, सॉरी k की जगह कर देंगे हम जीरो। तो जो सिंपलेस्ट फॉर्म बनेगी सर्कल की, that is x square plus y square equal to r square. इसको सिंपलेस्ट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इस फॉर्म में, आ, सेंटर क्या होगा हमारे पास, h और k क्या होगा, zero comma zero. That's why it is called simplest और स्टैंडर्ड फॉर्म। आगे हमारे पास एक जनरल फॉर्म होती है। जनरल फॉर्म होती है हमारे पास x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. Here g f c all are constants, ठीक है जी। इस फॉर्म से हम बेसिकली सेंटर फाइंड करते हैं और रेडियस फाइंड करते हैं। तो जो सेंटर होता है वो तो होता है minus g comma minus f, और जो रेडियस होता है हमारे पास, रेडियस होता है हमारे पास under root g square plus f square minus c. इस फॉर्म का प्रूफ भी हो सकता है, बट वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हम प्रूफ को क्या करेंगे, प्रूफ को बाद में डाल देंगे या फिर कभी फिर कभी इसको प्रूव करवा देंगे। और अगर जो ये g square plus f square minus c, अगर ये वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है, तब जो सर्कल बनता है उस सर्कल को हम बोलते हैं रियल सर्कल, ठीक है जी। अगर ये g square plus f square minus c is equal to zero हो जाता है, that is called point circle. Point circle कुछ नहीं होता है, ये भी एक सर्कल ही होता है जिसमें रेडियस क्या होता है, जीरो होता है। और third one is g square plus f square minus c less than zero, that is called imaginary circle.
ठीक है जी। इमेजिनरी सर्कल हमने इससे पहले एक चैप्टर पढ़ लेते हैं हम जिसका नाम है कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर में क्या होता है, जैसे अंडर रूट के अंदर माइनस कभी नहीं देखते हम, एक्चुअल में क्या होता है अंडर रूट माइनस अलग कर देते हैं और 25 अलग कर देते हैं, दैट इज कॉल्ड आयोटा। ठीक है जी, तो इमेजिनरी सर्कल इसके आसपास है। और एक हमारा और सिंपल सा टॉपिक है जिसका नाम है डायमीटर फॉर्म। एक्चुअल में जो ये, ये वाला चीज़ है ये एनसीईआरटी में है ही नहीं है, बट आगे हमारे बहुत यूज़ होगी जो हम आगे एग्ज़ाम देंगे ना, चाहे वो किसी भी टाइप का एग्ज़ाम हो। अब बात करते हैं डायमीटर फॉर्म की। X minus x one multiply x minus plus y minus y one और y minus y two is equal to zero. हमारे पास एक्स वन दिया होगा, वाई वन दिया होगा, एक्स टू दिया होगा और वाई टू दिया होगा, बट एक्स और वाई एज इट इज रहेंगे। यहाँ पे हमने बस ये पुटिंग करनी होती है, हमारे पास डायमीटर फॉर्म आ जाती है। ठीक है जी। एक और है कि सर्कल की जो इसेंट्रिसिटी होती है ना, ई की वैल्यू, वो होती है ज़ीरो।